किसान आंदोलन के छह महीने पूरे होने पर हिमाचल प्रदेश किसान सभा ने संयुक्त किसान मोर्चा, अन्य जनवादी एवं जन संगठनों के साथ मिलकर पूरे प्रदेश में काला दिवस मनाया। प्रदेश के सभी जिलों में किसान सभा ने अन्य संगठनों के साथ मिलकर 30 से अधिक खंडों में एवं 1000 से ज्यादा गाँवों में काली पट्टी, काले बिल्ले, काले झंडे फहराकर सरकार के विरोध में काला दिवस मनाया और किसान आंदोलन के प्रति अपना समर्थन जताया। प्रदेश के सभी जिलों में किसान सभा ने अन्य संगठनों के साथ मिलकर काला दिवस मनाया। 30 से अधिक खंडों में एवं 1000 से ज्यादा गाँवों में काली पट्टी, काले बिल्ले, काले झंडे फहराकर सरकार के विरोध में काला दिवस मनाया और किसान आंदोलन के प्रति अपना समर्थन जताया। इसमें हजारों लोगों ने हिस्सा लिया और सरकार के विरोध में पुतले जलाकर व नारे लगाकर अपना विरोध जताया। इस मौके पर किसान सभा के राज्याध्यक्ष डॉक्टर कुलदीप सिंह तंवर ने सरकार पर किसानों की अनदेखी का आरोप लगाते हुए कहा कि देश का अन्नदाता दिल्ली की सीमाओं पर पिछली छह महीने से फसलों के न्यूनतम दाम की मांग के लिए आंदोलन कर रहा है, जो उसका अधिकार है, लेकिन पिछले चार महीनों से सरकार किसानों से बात तक करने की जहमत नहीं उठा रही। इसी प्रकार से अपने सात वर्षों के कार्यकाल में समाज के हर तबके पर बोझ डालने तथा सरकारी इदारों को बेचने के सिवा कोई ठोस कार्य नहीं किया।
भारतवर्ष में किसानों का आंदोलन लगभग एक वर्ष पहले जो शुरू हुआ था और उसी उपलक्ष्य में जो भारतवर्ष के जो किसान थे और जो मेहनत कश जनता थी, उन्होंने 26 नवंबर की जो कॉल दी थी दिल्ली पहुँचने की, उस दिन से जो लाखों की तादाद में भारतवर्ष का जो किसान है, आज दिल्ली की सीमाओं पर बैठा हुआ है। आप लोग जानते हैं कि 1991 के बाद जब से इस देश के अंदर नव उदारवादी नीतियाँ लाई गई, उसके बाद उसका प्रभाव कृषि के ऊपर सबसे अधिक पड़ा। कृषि के ऊपर जो निवेश होता था वो धीरे धीरे से घटने लगा। जो कृषि से संबंधित इनपुट कॉस्ट थी वो बढ़ने लगी और उसकी जो मार्केटिंग की सुविधाएँ थी वो वो ठीक ढंग से नहीं बनी। इस काला दिवस के माध्यम से भारतवर्ष के जो छह लाख गाँव हैं, हिमाचल प्रदेश के जो अठारह हजार गाँव हैं, लगभग साढ़े तीन हजार पंचायतों में हर जगह इसी तरह के काला दिवस के लिए विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। इसका सबसे मुख्य जो मुद्दा है आज कि जो तीन कृषि के काले कानून 5 जून 2020 को बने थे, बाद में जिसने एक कानून का स्वरूप लिया, तो जो भारतवर्ष का किसान ये चाहता है कि उन्हें रिपील किया जाए, उसे निरस्त किया जाए, ये सबसे पहली मांग है। उसके अलावा जो बिजली के अंदर संशोधन बिल था उसको वापस करने की एक मांग है। और सबसे महत्वपूर्ण मांग है कि जो भी किसान जो पैदावार करता है उसको एक न्यूनतम समर्थन मूल्य मिले और उसको एक कानून का एक अमली जामा पहनाया जाए, उसे लीगलाइज किया जाए।
किसान सभा के राज्य वित्त सचिव एवं जन स्वास्थ्य अभियान के राज्य संयोजक सत्यवान पुंडीर ने कहा कि पिछले डेढ़ साल में सरकार ने स्वास्थ्य क्षेत्र में कोई निवेश नहीं किया, न तो स्वास्थ्य कर्मियों की भर्ती की, न ऑक्सीजन का सही ढंग से प्रबंध किया, न कोविड से जान गंवाने वालों को मुआवजे का प्रावधान किया, बल्कि आपदा में अवसर के नारे का उपयोग करते हुए घोटालों के लिए छूट दी।
आज जो ये काला दिवस पूरे देश के अंदर मनाया जा रहा है, जिसमें कोई गांव, कोई इलाका, कोई क्षेत्र अछूता नहीं है और ये विशेष अवसर है जो आज छः महीने किसान आंदोलन के पूरे हुए हैं और साथ में जो इस सरकार के भी सात साल इस कुशासन के चलते जो पूरे देश के अंदर पूरे हुए हैं। हम ये देखते हैं कि इन सात सालों में एक तरफ से किसानी, दूसरी तरफ से जो मेहनत कश जनता है, जो मजदूर है, उनके लिए किस तरह की नीतियों का जो है वो लागू की गई, जो उनके जीवन पर सीधा असर डालती है। और साथ में जो ये डेढ़ साल से भी कोविड महामारी चली है, इसके चलते देश में एक तरफ से, लेकिन प्रदेश के अंदर भी, क्योंकि हमारा प्रदेश केरल के बाद इसमें दूसरा नाम लिया जाता है जो स्वास्थ्य सुविधाओं में बेहतर स्थिति के लिए जाना जाता है, लेकिन आज यहाँ पर जो संक्रमण की दर है, जो पॉजिटिविटी की रेट है, जो डेथ रेट है, आज वो देश में सबसे ज़्यादा है, सबसे अधिक है। ये बहुत ही शर्मनाक बात है। तो इसके जो प्रबंध व्यवस्था इसमें करनी चाहिए थी, जो नए पद भरे जाने चाहिए थे, चाहे मेडिकल डॉक्टर्स हैं, चाहे पैरामेडिकल स्टाफ है, चाहे वार्ड बॉय या सफाई कर्मचारी है, वो पिछले डेढ़ साल के अंदर इसमें नहीं किए गए।
Bureau report, city channel, Shimla.